गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं क्लास सिक्स के संस्कृत का लेसन फोर समझाने जा रही हूँ। ये अकारांत पुल्लिंग शब्द है। पहले हमें समझना है कि अकारांत शब्द होता क्या है बच्चों, ये मैं समझाने जा रही हूँ। संस्कृत भाषा में दो प्रकार के शब्द होते हैं, अजंत और हलंत। जिस शब्द के अंत में स्वर वर्ण होता है उसे अजंत कहते हैं। जैसे बालक, गज, अश्व के अंत में अस्वर है, बालक, तो क में कौन से स्वर जुड़ा है? अस्वर, इसलिए इसे अकारांत शब्द कहते हैं। इसी प्रकार यदि मुनि शब्द है तो मुनि के अंत में नौ में ई स्वर लगा है तो ईकारांत है, इसलिए बालक, गज, अश्व और मुनि अजंत शब्द हैं क्योंकि इनके अंत में स्वर वर्ण है। अब हलंत समझेंगे कि हलंत शब्द कौन से होते हैं। हलंत शब्द वे होते हैं जिनके अंत में व्यंजन वर्ण होते हैं, जैसे भवत, महत। तो त भवत का भी त व्यंजन है और महत का भी त व्यंजन है, तो दोनों त के नीचे हलंत लगा है, जो तिरछी लाइन है उसको हलंत कहते हैं। इन शब्दों के अंत में व्यंजन वर्ण है, इसलिए भवत और महत को हलंत शब्द कहते हैं। अब इस पाठ में हम आकारांत पुलिस पुल्लिंग शब्द पढ़ेंगे। जैसे छात्र अकारांत है तो ये इसका एक वचन, द्विवचन, बहुवचन का रूप मैं बताऊंगी। छात्र, छात्रौ, छात्रा। उसी तरह से देवः, देवौ, देवाः, बालकः, बालकौ, बालकाः, पर्वतः, पर्वतौ, पर्वताः। अब इसका अर्थ ये बनेगा बच्चों, एक वचन में छात्र है तो छात्र का अर्थ होगा एक छात्र, छात्रौ का होगा दो छात्र और छात्रा का होगा कई छात्र चाहे अनेक छात्र। इसी तरह से देवः, बालकः, पर्वतः का भी इसी तरह से अर्थ बनेगा। एक वचन है तो उसमें होगा एक छात्र, दो द्विवचन में है तो दो छात्र और बहुवचन का है तो कई छात्र चाहे अनेक छात्र। अब हम अभ्यास कराएंगे बच्चों।
पहला प्रश्न है, उचित वचन का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक वचन, द्विवचन, बहुवचन है। अब बच्चों, किसी में एक वचन का रूप लिखा है, किसी में द्विवचन में रूप लिखा है, तो किसी में बहुवचन का रूप लिखा है और बाकी दो वचन को खाली छोड़ दिया है। तो हमें पहले ये याद रखना है, याद करना है कि एक वचन का रूप क्या होता है, द्विवचन का रूप क्या होता है, बहुवचन का रूप क्या होता है। तो जिस वचन का दिया है उसको छोड़कर जो दो वचन में नहीं लिखा है उसे हमें भरना है। जैसे बालकः एक वचन का रूप लिखा है, द्विवचन बहुवचन में नहीं लिखा है, तो द्विवचन बहुवचन को हमें भरना है। तो बालकौ बालकाः बहुवचन में होगा। दूसरे लाइन में अश्वौ दिया है द्विवचन का रूप, एक वचन और बहुवचन खाली छोड़ दिया है, तो हमें एक वचन का लिखना है अश्वः, बहुवचन में लिखना है अश्वाः। उसके नीचे मत्स्य दिया है, मत्स्य का मतलब होता है मछली, तो एक वचन का रूप दिया है, द्विवचन बहुवचन का नहीं लिखा है, तो फिर वो उसमें हो जाएगा मत्स्यो मत्स्याः। उसके नीचे सिंहाः बहुवचन में दिया है, तो एक वचन में होगा सिंहः, द्विवचन में होगा सिंहौ। फिर उसके नीचे दिया है पर्वतौ, तो एक वचन में होगा पर्वतः, बहुवचन में होगा पर्वताः। फिर उसके नीचे दिया है हंसाः, बहुवचन का रूप दिया है, तो एक वचन में हो जाएगा हंसः, द्विवचन में होगा हंसौ। अब अगला प्रश्न है, मंजूषा में दिए गए शब्दों को वचन के अनुसार अलग कीजिए। अब बच्चों हम समझ गए कि एक वचन में अह, औ, आह चलता है, अश्वः, असो, अश्वाह, तो उसी तरह से हमें एक वचन का एक वचन में, द्विवचन का द्विवचन में और बहुवचन का बहुवचन में रूप छांट के लिख देना है। तो एक वचन में होगा अश्वः, मत्स्यः, नरः, घटः। द्विवचन में होगा कच्छपौ, कृषकौ, मयूरौः, वृक्षौ। और बहुवचन में होगा सैनिकाः, मयूराः, दीपकाः, अध्यापकाः। अब बच्चों अगला प्रश्न है, पांच पशुओं के नाम संस्कृत भाषा में लिखिए। तो पांच पशुओं के नाम होंगे अश्वः, गजः, मृगः, सिंहः, वानरः। अगला प्रश्न है, पांच पक्षियों के नाम संस्कृत भाषा में लिखिए। तो पांच पक्षियों के नाम होंगे काकः, वकः, शुकः, कपोतः, पिकः। अब अगला प्रश्न है, हिंदी शब्द दिया है उसे हमें संस्कृत में लिखना है। तो दिया है दो वृक्ष, तो दो वृक्ष का होगा द्विवचन में रूप वृक्षौ। घोड़ा दिया है तो होगा अश्वः।
मोर दिया है तो संस्कृत होगा मयूरः। दो हाथ दिया है तो संस्कृत में होगा हस्तौ। अनेक सांप का होगा संस्कृत सर्पाः। वृक्ष का होगा वृक्षः। अनेक लड़के का होगा बालकाः। दो तोते का होगा शुकौ। अनेक हंस का होगा हंसाः। हिरण का होगा मृगः। लड़का का होगा बालकः। अभी बच्चों, आप सबको एक वचन, द्विवचन और बहुवचन का रूप याद करना है और धातु रूप भी याद करना है। संस्कृत का आप अभ्यास करते रहिए। अभी नया सब्जेक्ट है आपका, नया विषय है, उसे समझ लेंगे तो आपको पढ़ने समझने में आसानी होगी।